जब मैं फर्स्ट ईयर MBBS में एडमिशन मैंने लिया मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज में, तो डे सेकेंड में आ, मेरे एक सीनियर ने कहा, एक गुलाब दिया और उसने कहा कि जो मैडम आ रही हैं जाके घुटने टेक के बोलना है, madam I love you, this is a part of ragging. मैंने कहा कि सर आ, ये मेरे से नहीं हो पाएगा, आप भले उठक बैठक लगा लो मंजूर है, दौड़ा लो मंजूर है, डांस करवा लो मंजूर है, बट ये जो आप कह रहे हो कि गुलाब दे के उससे कहो, ये सर नहीं हो पाएगा। तो मेरे सीनियर ने डांट के कहा कि मैं तेरा सीनियर हूँ कि तू मेरा सीनियर है, तू मुझे ऑर्डर देगा कि मैं तेरे को ऑर्डर दूंगा। मैंने बोल दिया है, ये ये वचन बिल्कुल सत्य है और इसी को दोहराना पड़ेगा। बहुत सारे मेरे कलीग कहते थे कि जो सीनियर ने बोल दिया, अगर ए फोर बॉल होगा तो बॉल ही मानना है, एप्पल नहीं मानना है। मौलाना आज़ाद में अक्सर ऐसा होता था। अल्टीमेटली मैंने रोज़ लिया और डरते डरते उस लड़की के पास पहुंचा। वो सेकंड या थर्ड ईयर में होगी मेरे हिसाब से, और बहुत हंसी भी आ रही थी और हंसी से ज़्यादा बहुत ज़्यादा डर भी लग रहा था कि पता नहीं क्या होगा, कहीं थप्पड़ ना मार दे, क्योंकि इसके पहले आज तक ऐसा मैंने कभी किया नहीं था। सो, बहुत मतलब कि पसीने छूट गए थे और मतलब काफ़ी डरा हुआ था मैं कि पता नहीं क्या होगा, बहुत मुश्किल वाला सिचुएशन था। और उस वो लड़की जो थी एक लड़के के साथ आ रही थी, हो सकता है वो बॉयफ्रेंड हो, हो सकता है उसके फैमिली मेम्बर का हो, तो बड़ा टफ था। और सीनियर बहुत पीछे देख रहे थे कि ये कैसे एक्ट कर रहा है। तो मैं फाइनली लड़की के पास पहुंचा और आगे की कहानी मैं आपको पूरे एपिसोड में बताने वाला हूं। मैं लेके आ रहा हूं कि एम MAMC की यादें with Dr S K Singh, आपको बहुत मज़ा आएगा। और ये एपिसोड लगातार फर्स्ट ईयर के तीन चार एपिसोड होंगे, सेकेंड ईयर के तीन चार एपिसोड होंगे एंड थर्ड ईयर के तीन चार एपिसोड, फाइनल और इंटर्नशिप और अभी का, जो काफ़ी इनकरेजिंग होगा, काफ़ी फ़नी होगा और आपको एक बेहतर अनुभव दिलाएगा। तो बने रहें मेरे साथ MBBS की यादें with Dr S K Singh और MAMC की यादें with Dr S K Singh. मैं सारी कहानी को आपको सुनाऊंगा। Thank you so much.